एक चीज़ का और ज़िक्र कर आपने किताब में भी किया है कि जैसे घरों का ज़िक्र Ramayana में है, सोने लगे हुए इस तरह से, वो भी देखा आपने?
सोने जड़े हुए। आ, हाँ मैंने देखा वहाँ पे, मैंने इसमें फ़ोटो भी डाली है उसकी।
हम्म हम्म हम्म।
तो मैंने यहाँ पे, ये पेरू में था और इसका एक डिस्क है जो ये देखा था, और मैं वहाँ पे बहुत इस, ये पेज 108 पे है।
कहाँ था ये? हम्म हम्म।
तो ये क्या करते थे, देखिए दो तरीके का होता है, एक होता है गोल्ड प्लेटिंग और एक होता है गोल्ड क्लैडिंग। गोल्ड क्लैडिंग में क्या करते हैं, ये सोने की पर, देखिए गोल्ड प्लेटिंग होता है जैसे ज्वेलरी, जैसे ये घड़ी है गोल्ड प्लेटेड है, इस पे हम चढ़ा देते हैं, पानी चढ़ाया हुआ है।
हम्म सोने का पानी चढ़ाया है।
दूसरा है परत, तो जैसे कि पोलकी है या उसमें जड़ाऊ का काम है, जैसे उसमें पतले पतले स्ट्रिप्स बना के करते हैं, तो वहाँ इसे क्लैडिंग कहते हैं। तो पेरू में क्लैडिंग देखा था हमने, घरों पे करते थे, मंदिरों पे करते थे, और उस पे उस हाँ हाँ हाँ, तो उस पे देखिए, उस पे इस तरीके का, उस पे नक्काशी करके ये सारा डालते थे।
घर पर। और ऐस अच्छा और Ramayana में मतलब लिखा है कि ऐसे घरों में था।
ये पेज 108 पे है, देखिए नक्काशी करके रखा हुआ है। और ऐसे ही ये अपने सारे मंदिरों को, तो वहाँ पे स्पेनिश गए क्यों थे, ये इसी सोने को तो लूटने गए थे, तो वो इनको लूट लूट करके, इनको गला करके, ब्रिक्स बना करके स्पेन भेजा करते थे ये।
वाह।
और ऐसे ही तो इन्होंने इनको मतलब गरीब किया है, मतलब बहुत पुराना शहर है ये।
ये कितने साल पुराना शहर होगा? वाह।
तो ये वहाँ से ये इस तरीके का सोना लूटा करते थे। तो यहाँ पे हम गोल्ड क्लैडिंग देखते हैं, और दूसरा है जो हम हमारे देखिए दो दो गोल्ड क्लैडिंग, देखिए यहाँ पे कितनी सुंदर नक्काशी की है, पेज 107 पे मैंने इंग्लिश वाली बुक में पेज 107 है।
हम्म। हम्म हम्म।
अच्छा, हमारे यहाँ गोल्ड प्लेटिंग है, देखिए जैसे कि ये जो मंदिर है, नारायणी देवी का मंदिर है, ये साउथ में 106 पे इसकी फ़ोटो है, और उसके साथ गोल्डन टेम्पल का भी है, और पिरामिड्स के ऊपर भी बाय द वे एक गोल्ड का था जिसे हटा दिया गया है, तो
हम्म। ठीक। हाँ वो तो इतने पुराने हैं कि उसमें क्या क्या लूट मार किसने उतारा।
सब किया था। तो वैसे ही राम जी के घर और बाकी घरों के वर्णन है कि उसे अष्टपाद कहते थे, अष्ट अष्टापद कहते थे, अष्टापद।
हम्म। अष्टापद।
तो अब प्रश्न है कि लोग कहते हैं नहीं अष्टापद तो एक डिजाइन या कुछ ऐसे होगा, नहीं नहीं ऐसा नहीं होता है, क्योंकि जो गोल्ड प्लेटिंग होती है वो एट स्टेप्स में की जाती है, तो उसे भी अष्टापद कहते।
हम्म हम्म हम्म। तो अष्टापद रीति से होता था।
यस, तो इसीलिए ए, उसको ऐसे गोल्ड प्लेटिंग को ऐसे लिखा।
सही।
अच्छा, अब बात ये भी है कि चलो अच्छा, ये भी लोगों को लगता है बड़ा फार फेच्ड है, इतना पैसा कैसे होता होगा। तो अब लिखा है कि वहाँ पे मणियाँ जड़ी थी, तो भैया मणियाँ पत्थरों में ऐसे नहीं जड़ी जाती हैं। जब हीरे जड़े हैं, जब पर्ल्स जड़े हैं, जब वैदूर्य, वैदूर्य इस क्रिसोबेरल कैटसाई जड़ा है, जब मणिक जड़ा है, जब कॉरल्स जड़े हैं, तो वो किसी चीज़ में जड़ कर लगे हैं ना।
बिल्कुल।
एंड वो ऐसा, वो उसका ऐसा डिस्क्रिप्शन है कि वो मतलब you get lost looking at the beauty, it is so beautiful that your eyes get totally Mesmerized, you're hypnotized by looking at the beauty. और आप ही देखिए, आज हमारे पास ऐसे नॉर्मल लाइट्स होते हैं, आप ये देखिए पहले दीप जलते थे, तो आप ये देखिए कि पूरा सोने का अंदर है।
हम्म।
आज भी हमारे मंदिरों में अंदर सोना डाला जाता है, एक एक उसका एक कारण है, तो वो इसीलिए क्योंकि हम अपनी पुरानी परंपराओं को फॉलो करते हैं, ठीक है। तो आप वहाँ जाइए और देखिए, अब आप ये सोचिए कि हीरे जवाहरातों से आपके पूरे अंदर के सब सजे हैं और आप उसमें दीप जलाइए, देखिए कितना मतलब, मतलब it's such a mesmerizing thought. I mean सोच के इतना सुंदर लगता है, रियल में कितना सुंदर रहा होगा। और ये हम इजिप्ट में देखते हैं, ये हम इंकन सिविलाइजेशन में देखते हैं, ये हम बहुत एंशिएंट सिविलाइजेशंस में देखते हैं, gold plating and gold cladding.
हम्म। बिल्कुल।
और पॉपुलेशंस पूरी भरी हुई थी, मतलब पूरा भरा हुआ था, everything was to the T, totally constructed and developed because there was no place to, मतलब there was no empty slot left. तो वहाँ बड़े बड़े आम्र के यू नो मैंगो के फार्म्स थे या मैंगो के बगीचे थे, बहुत सारे बगीचे थे, वहाँ फार्मिंग होती थी, चावल गुड़हन, अलग अलग टाइप का जो गुड़हन, आई थिंक गुड़हन कहते हैं उस चावल को, जो बो करके लगाई जाती है, तो वहाँ फार्मिंग हुआ करती थी।
हम्म। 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 हम्म।
वहाँ बहुत तरह के औजार बनते थे, बहुत तरह के शिल्प शास्त्र थे, वास्तुशास्त्र थे, वहाँ सारी चीज़ें खुद ही बनाई जाती थी, कुछ इम्पोर्ट नहीं होता था। आई डोंट थिंक सो वहाँ पे कुछ इम्पोर्ट होता था apart from apart from horses.